हमने गाड़ी यही से परचस के चुछ और आभी हम लोगा आए मारशे के शोरूम में यह देखो सारे आउटलाइन कंप्लेट हो चुकी है अभी सुना आवज कुत्ते कैसे भूक रहे हैं देखो मॉम्मे के आरते चालो है मुद्ध करने यहां देखो आधी अपनी अरे प्रवाद आदी है गाइस गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू मैं निव व्लॉग और आज मुझे जाना एक शोरूम में अभी टाइम हो चुका है ग्यारा बचके आटरा मिनेट 1118 तो एक अंकल है हमारे तो उनको गाड़ी लेने मेरे पापा के फ्रेंड यह तो वोले कि आप लोग के पास में शोरूम तो आप लोग सजिस्ट करों देख क्या हो गाड़ी वह वहाँ पर देखेंगे हम यहाँ पर देखेंगे तो लेट्सी अभी मम्मे पपा और में हम तिनों लोग जाएंगे फिर मम्मे और पपा को आगी भी जाना है में रिटन आजाओंगे फिर गर पर दोगाइज आज चुके मम्मे पपा अंदर गए है अब दुन्हें भी चलता हूँ हमने गाड़ी यही से पर्चस किती बाल वगएर देखो शेप वगर कुछ भी नहीं लेकिन फिर भी परफिक बेट गए ना क्या बोली इतने बड़ी गाड़ी यह फाइज सीटर है नहीं सेवन सीटर है अब हम जा रहे है आई ट्वेंटी देखने के लिए मतलब लेना किसी और कोई लेकिन पॉपा का मल नहीं बहरा गाड़ी देखती है पॉपा बूल रहे है आई ट्वेंटी देखती है देखती है मेरे एक दोस्त भी आ रहे है देखने के लिए यहां पे उसे पिक करने जाता है क्या है विकिसे है अब हम लोग आए मारूती के शोरूम में तुम्हें कर देखते हैं तुम्हें कश्का आले क्या बात है एक भी गाड़ी शोरूम में नहीं है वा उंदाए में भी भार दिखाई गाड़ी अब इमारूती वाले भी भारी दिखा रहे हैं चलो आभी यहां से निकलते हैं अभी थोड़ा काम भी है तो भाई चलते आभी चलो आ गया अभी में घर पे अभी टाइम हो चुका है अल्मूस्ट दो भी बच चुके है तो अभी मैं लंच करता हूँ फिर उसके बाद मुझे अपना जो आउट्लाइन बाकी है थोड़ी सी तो फिर ओड्राइंग के आउट्लाइन बना देता हूँ अभी हम लोग गाड़ी दिखके आए तो पपा न वश kinda यह diffus an Tá impacted गいたi व Raw шac은 अभीश जब तक हुआ है पत्रॉंस तो फिर करते तो मैं दूसरा रास्ता तो अपना मैं रहें कंप्लेट हो चुकिा तो अभी है अभी मुझे फिर में से लें कर ने क्या हो रहा है टाइम चार बजने को दस मिनिट का में तो 50 मिनिट्स में इतना कंप्लेट हो चुका है में वैल्लेटर की रहा देख रहा था लेकिन आभी तक वैल्लेटर नहीं आए दिखते कब तक आते हो हे गाइज अभी टाइम हो चुका है छे बजके चौदा मिनिट और आभी वैल्लेटर का कॉल आया था उन्होंने बोल दिया है कि वो कल आते है उकल सुबह आके वैल्लेशन करेंगे लेट्स सी अरे क्या हुआ यह देखो दा दियो आल टाइम टीवी यह देखो यह तो मेरा स्केश तो कंप्लिट हो चुका है मतलब आउटलाइन तो बनाई है बस अभी इसे शेडिंग करना है जो की सबसे इंपोर्टेंट हुई फेक्टर होता है ड्राइंग में तो फिर क्या करूंगा मैं या तो कल य ओर करব में इसमें करूंगा मैं और कभर से मुझे करना है टाइम लैपस वीडियो और इंस्टाग्रां पे मुझे रिल झालना है इस तो दो एंगल में मुझे शूट करना पड़े गया एक तो वेर्टिकल और हो फिर मज़ा आएगा एक ही वीडियो में पूरा एक कवर करके डालेंगे और आप भी मैंने जो आपको बोला ना वो बनाने के लिए मुझे तीन से चार रीटेक लेने पड़े क्योंकि यहाँ पर कुट्टे भूद ज्यादा भूख रहें ऐसे तो नहीं दिख रहें लेकिन सिर इस बात प्र लाइक और चांशनल पने वह थो सबस्क्राइब भी कर दो और दाधी डिनर कर लिए कर लिया चलो फिर मैं भी करता भी तो चलो फिर करते इस वाले व्लॉग को यहीं पेंट और वहीं से भी वेल लेटर अभी कल आएंगे और अभी दस बच के तीन मिनिट हो च बाइ